इस कार्यक्रम के पुण्यार्चक हैं श्री राजेंद्र प्रसाद जैन, श्रीमती ममता जैन, श्री प्रशांत जैन, श्रीमती दिव्या जैन, पारस जैन, श्री भरत जैन, श्रीमती सौम्या जैन एवं समस्त परिवार, मुंबई।
एलोपैथिक चिकित्सा के माध्यम से किस हद तक षड्यंत्र और शिकंजा आप पर कस दिया गया है। एक घटना है जबलपुर की। पूज्य गुरुदेव जब जबलपुर में विराजमान थे, हम सब भी उन्हीं के चरणों में। शाम का वक्त है, भक्ति के पश्चात गुरुदेव का एक बहुत पुराना भक्त, जो जन्म से तो जैन नहीं है, लेकिन गुरु के चरणों में आकर के जैनत्व को उसने जीना सीख लिया। आया और बहुत अच्छी बातें कर रहा, स्वयं आईआईटीएन है, संक्रांत सानू उसका नाम है। अंग्रेजी माध्यम का भ्रमजाल उसने एक पुस्तक लिखी है। स्वयं आईआईटीएन होकर के इंग्लिश माध्यम के माध्यम से उसने उच्च स्तरीय शिक्षा प्राप्त करने के बाद अंग्रेजी माध्यम का भ्रमजाल ये पुस्तक लिख दी, जिसको आपको पढ़ना बहुत आवश्यक है। नाम तो मैंने आपको बता दिया, नेट पे भी मिल जाएगी और ऑफलाइन भी आपको मिल जाएगी। वो व्यक्ति आया टेक्सास में माइक्रोसॉफ्ट कंपनी में बहुत बड़े पद पर नियुक्त होने के बाद कई पेटेंट उसके उस कंपनी में हैं। और ऐसा व्यक्ति जब गुरु चरणों में आकर के कहता है, महाराज बहुत व्यथा मेरे मन में है जो मैं आपसे ही बयां कर सकता हूं, क्योंकि जिस व्यक्ति ने ये व्यथा मेरे मन में डाली है उसने एक बात कही थी कि किसी को कहोगे नहीं तो बताता हूं। आप तो गुरु हैं, आप तो अंतर्यामी सब कुछ जानते हैं, तो आपको बताने में मेरे लिए कोई गुरेज नहीं। इस बीच में वहीं मैं भी बैठा था, उसने बताया, लेकिन जिस नाम को लेके बताया वो नाम तो मैं खोलूंगा नहीं, क्योंकि उसकी भी गोपनीयता की बात है, उसकी भी विश्वसनीयता की बात है। लेकिन बिना नाम के वो काम आपको बताऊंगा जिसको देख करके आपके अगले माथे पर सजी हुई पगड़ियां भी थोड़ी हद तक डामाडोल होने लग जाएंगी कि किस चिकित्सा पद्धति के शरण में आप अपने आप को सौंप करके और खुद को स्वस्थ होने की उम्मीद करते हो। उसने बताया टॉप फाइव फार्मा कंपनी जो अमेरिका की है, फार्मा कंपनी समझते हैं, दवाओं को बनाने वाली कंपनियां जो विश्व की पांच सबसे बड़ी कंपनियां हैं, पांचों अमेरिका की हैं। उसमें से एक कंपनी जिसका नाम मैं नहीं लूंगा, उसने तो बताया था, उस कंपनी के रिसर्च पर्सन से मिलकर मैं आया हूं भगवान, और उसने एक ऐसी बात मुझसे शेयर की जो मुझ पर विश्वास करने के बाद की, और ऐसी बात शेयर की। आप लोग सुन रहे हैं? आप लोग सो रहे हैं? ये सोने में बोला कि जागते बोला? बहुत अच्छा, अब आपकी नींद उड़ जाएगी, ऐसी बात हम आपको बता रहे हैं। उसने बताया कि गुरुजी कितना बड़ा षड्यंत्र इन फार्मा कंपनियों के माध्यम से हम सबके ऊपर है। गुरुजी पूछते हैं ऐसी क्या बात है? बोले मैं एक ऐसी टॉप मोस्ट फाइव कंपनी में से एक कंपनी के रिसर्च पर्सन से मिलकर के आया और उसने बताया कंपनी की तरफ से हम सब आर एन डी करने वालों को गाइडलाइन जारी हुई है कि जिस भी रोग की दवा बनाओ उस दवा का फार्मूला, चाहे वो वैक्सीन की हो, चाहे वो मेडिसिन हो, चाहे वो आई बी हो, कुछ भी हो, उसका फार्मूला ऐसा बनाना जिस फार्मूले की दवा लेने के बाद रोगी ठीक भी ना हो और रोगी मरे भी ना। क्योंकि रोगी यदि मर जाएगा तो कंपनी का कोई फायदा नहीं, और रोगी यदि ठीक हो जाएगा तो कंपनी का कोई फायदा नहीं। इसलिए रोग भी बना रहे और दवा भी चलती रहे, ऐसा फार्मूला बनाना। इसका मतलब है ये कंपनियां ऐसा फार्मूला बना सकती हैं जिसकी दवा लेने के बाद रोगी ठीक हो जाए, लेकिन बनाएंगी नहीं। ऐसे ही दवाओं के रोग में कई रोग जो इलाज के योग्य थे आज वो राज रोग बन गए। राजरोग कैसे? पहले राजरोग ऐसे होते थे जो क्षय रोग है जिसको टीबी बोलते थे, जिसको राजवैद्य ठीक करते थे। अब तो राजवैद्य तो क्या, ऐसे रोग आ गए जिनको कभी कोई ठीक कर ही नहीं सकता। एक बार यदि आपको डायग्नोस हो जाए कि आपको ये रोग है, आप भी मान लेते हैं और डॉक्टर भी बता देता है जीवन भर दवा चलेगी। ऐसे रोगों की लिस्ट में बहुत सारे रोग आपके घर कर चुके होंगे, आपके घर में भी पहुंचे होंगे और आपको भी घर कर चुके होंगे। Diabetes, cholesterol, hyper acidity, hypertension, cardiac disease, cardiac disorder, बहुत सारे ऐसे रोग हैं। दवा लगती है तो फिर छूटती नहीं। अरे वो रोग किस काम का जिसकी दवा ना हो, वो दवा किस काम की जिससे रोग ठीक ना हो। अब दवा भी चलती रहे और रोग भी चलता रहे तो इसका मतलब वो रोग शरीर का रोग नहीं है, डॉक्टरों का मानसिक रोग है जो आपको रोगी बनाए रखने के कारण बनता है। ये भी उन्हीं फिरंगियों के माध्यम से एलोपैथिक चिकित्सा पद्धति के रूप में आपको दिया गया। और एक और अच्छी बात आपको और बता दें, जिस पल्स पोलियो की दवा आप अपने नवजात होनहार लाडले को पिलाते हैं, इस पल्स पोलियो को जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, जिसको डब्ल्यू एच ओ आप बोलते हैं, इसके माध्यम से पूरे विश्व में अभियान के तहत दवा पिलाई जाती है। अब मैं उस व्यक्ति के हवाले से बता रहा हूं, किसी संस्थान को और किसी विशेष व्यक्ति को यहाँ पर अपराधी घोषित करना मेरा लक्ष्य नहीं, लेकिन आपको सावधान करना तो मेरा लक्ष्य अवश्य, इसलिए मैं बताने जा रहा हूं। उस पल्स पोलियो की दवा में एक ऐसा वायरस इंड्यूस किया गया है कि जिसके जब साइड इफेक्ट आएंगे तो आपको उन्हीं कंपनियों के सामने हाथ फैलाना पड़ेगा जिन्होंने इस दवा में वायरस इंड्यूस किया है। सोचो, अरे तुम बूढ़ों से नाइंसाफी करते तो कोई बात नहीं, तुम जवानों के प्रति इतने संवेदनहीन बनते कोई बात नहीं, लेकिन तुम्हारी तो निर्लजता इतनी बढ़ गई है कि तुम नौनिहाल बच्चों के भीतर भी जहर भेज करके उनके लिए फिर अपने सामने भिखारी बनाने के लिए मजबूर करोगे। अब बताओ, सैंतालीस के पहले हम गुलाम क्यों थे और सैंतालीस के बाद हम आज़ाद क्यों मानते हैं? समझ रहे हो? और सबने पल्स पोलियो की दवाएं पिला चुकी है, पोलियो तो गायब हो गया। और उसी व्यक्ति ने बताया, बोले महाराज जी कोई भी बीमारी जो होती है उसका एक साइकिल होता है, वो साइकिल पूरा होने के बाद वो बीमारी रफा दफा होती ही है, लेकिन उसी साइकिल के दरमियान तुम्हारे भीतर पल्स पोलियो की दवा भेज दी गई। आपने माना कि इस दवा से पोलियो मुक्त भारत बन गया, लेकिन ये दवा तो एक ऐसी बद्दुआ थी जिसमें एक ऐसा वायरस आपके भीतर भेज दिया गया है जिसके साइड इफेक्ट आएंगे तो एक नई बीमारी सामने आएगी और उसके लिए आपको फिर उन्हीं कंपनियों के सामने हाथ फैलाना पड़ेगा जिन्होंने इसमें वो बद्दुआ भर दी है। सुन रहे हो महाराज, आपने पहले क्यों नहीं बताया ये? तो पहले आपने उस अतिशय क्षेत्र के निर्माण का इतना विश्वास जगाया क्यों नहीं? यदि वो अतिशय क्षेत्र के निर्माण का जी जी जान से आपके अंदर संकल्प नहीं जागा होता तो बताओ क्या महाराज लोग यहाँ पर आते? और यदि महाराज लोग नहीं आते तो तुम्हारे अंदर तुम्हारे उस खून पसीने की कमाई को ठिकाना लगाने का जो जिम्मा उन मल्टीनेशनल कंपनी और फार्मा कंपनी ने ले लिया है, उसको बचाने का जिम्मा ये महाराज लोग लेते क्या? और यदि लिया है और यदि किसी के मन में ये बात आई है, आज जब आपके सामने प्रारूप सामने आएगा तो कितना उसका एस्टिमेट है लोगों के पास, ये भी बात गई होगी और आज पूरे समाज में फैल जाएगी। तो कुछ लोग ऐसा भी सोच सकते हैं, अरे अब करोड़ों लोग करोड़ों रुपए समाज के पत्थर में लगेंगे। हम तो ये कहना चाह रहे हैं, गुरुदेव ने तुम्हारे करोड़ों रुपए खर्च कराने के लिए नहीं, तुम्हारे करोड़ों रुपए जो ऐसी दवा दारू में खर्च होते उसको बचाने के लिए तुम्हारे लिए ऐसा प्रारूप दिया, उपहार दिया।
क्योंकि करोड़ों तुम खर्च करते, तुमने कमाए हैं तो खर्च करने के लिए कमाए हैं, लेकिन बचाने का यदि कोई उपक्रम आया है तो गुरुदेव के आशीर्वाद प्राप्त अतिशय क्षेत्र के निर्माण के रूप में आया हुआ है। और इसके तो धीरे धीरे करके अतिशय एक के बाद एक आ ही रहे हैं। कल भी एक अतिशय सामने आया, अभी उस स्थान पर कुछ देखने लायक आपको नहीं मिला, लेकिन जिनके विश्वास में लोगों ने अपने अंदर सब कुछ देख लिया है, उनके जीवन में अभी निर्माण कार्य प्रारंभ होने के पूर्व भी अतिशय घटित होने लग गए हैं। जो राज रोग से ग्रस्त थे, ऐसे एक व्यक्ति आया अपनी जीवन संगनी के साथ, कल दोपहर की बात है, उस समय उसने बताया, जब से हमने इस अतिशय क्षेत्र में निर्माण करने के लिए अपने धन का योगदान दिया और कलश दिवाली पर अपने घर ले जाना है, ऐसा भाव अपने मन में प्रकट किया, तब से ही बिना दवाई के मेरी डायबिटीज कंट्रोल है। सुन रहे हो? बिना बिना दवा के, जब से मैंने दवा बंद कर दी, नहीं तो एक दिन दवा ना लूं तो डायबिटीज सर पर चढ़ के बोलती थी। अब जब सर पे चढ़ के गुरुदेव का आशीर्वाद बोलने लगा है तो अब डायबिटीज भी गई कि अब तो तुम डाइट करो, हम ही एडवर्टीज करेंगे कि तुम ही वाकई में गुरुदेव के सच्चे भक्त हो। उसके बाद और लोग आए, अच्छे अच्छे भाव लेकर के आते हैं, आने के बाद अपनी सामर्थ्य से बढ़ करके, और यदि कोई बिजनेसमैन हो जिसको जोखिम लेने के बाद दाव खेलना आता है, क्योंकि उसके जीवन में कई जोखिम लेने की उसको आदत होती है, दाव कई बार अच्छे पड़ते, कई बार उल्टे पड़ते, क्योंकि बिजनेसमैन तो वही है जो इन्वेस्ट करने में जोखिम लेता है, कई बार सीधे पड़ जाते। और यदि वो बड़ा दाव खेले दान के रूप में, वो भी बहुत बड़ी बात है। लेकिन एक अच्छी बात समझ लेना, आपने कई जुए देखे होंगे और कई बार जुआ खेलने वाले जुआरियों के दाव सीधे भी पड़े होंगे और उल्टे भी पड़े होंगे, लेकिन जिसने दान का जुआ खेला है, एक बार भी उसका दाव उल्टा पड़ा हो तो बता देना। और ये दान का जुआ बिजनेसमैन खेले तो कोई बात नहीं, लेकिन जिसको महीने की फिक्स कमाई होती है, ऐसा कोई सैलरी पर्सन वेतन पा करके अपना परिवार चलाता हो, वो यदि दाव खेल जाए, उसके पास तो ऐसा भी नहीं कि कोई इन्वेस्टमेंट करने के बाद भाव बढ़ जाएंगे तो हमारा लौट करके और ज़्यादा आ जाएगा। लेकिन जब वो समझ लेता है दान का इन्वेस्टमेंट ना नौकरी के नीचे आता ना व्यापार के नीचे आता, वो तो नौकरी और व्यापार को ही सबको ऊपर उठाने के लिए कारण बनता है। बहुत अच्छा भाव लेकर के आया था एक व्यक्ति, उसके बाद थोड़े से भावों को स्थिर किया तो जितना भाव लेकर के आया उससे तीन गुना करके एक शब्द में चला गया।
एक शब्द पता नहीं कौन सा उनको लग गया, जैसे ही वो शब्द लगा, महाराज आज्ञा करो, क्या करना है? हमने कहा हम क्या करें आज्ञा, आज्ञा तो गुरुदेव ने की है। बस जब संकल्प पत्र भर रहे थे, हम भी सोचे जो भाव लेकर के आए हैं वो भर देंगे, लेकिन उस भाव को उन्होंने तीन गुना बढ़ा करके और हर्षित मन से, वो भी यहाँ पर बैठे हैं जिनको आप गुरुजी के नाम से जानते हैं। हाँ, हम उनको गुरुजी के नाम से जानते हैं, आप इनको, हम तो गुड़ाजी गुड़ाजी समझते थे, आप लोग उनको गुरुजी गुरुजी भी बोलते हैं। ए सोचो, ये अतिशय एक के बाद एक घटित होते चले जा रहे हैं। फिर उसके पश्चात अभी तो प्रारंभ होना शेष है, इसके पहले एक के बाद एक अतिशय। अभी जनों की एक विशेष फन आपने सुनी। सोचो, जो आचार्य श्री जी के चरणों में हम झुका रहे अपना माथा, ये पूजा आप लोग रोज पढ़ते हो, फिर भी शायद सबको पूरी याद नहीं होगी, लेकिन एक डिफरेंट भाव में और डिफरेंट शब्दों को लेकर के और शब्द समायोजन सुनते ही ऐसा लगता है जैसे कर्ण कुंड में जाकर कोई अमृत घोल रहा हो। ऐसी पूरी पूजा जयमाला के साथ जिसको कंठस्थ हो। भले ही कारी गांव से आए हैं, लेकिन अच्छे अच्छों को इनके सामने नाकारी होना होता है। बच्चे साथ में और आते तो जुगलबंदी देख करके आप तालियां रोक नहीं पाते। अरे जिस बच्चों के सर पर गुरुदेव का वरद हस्त मूल संस्कार के रूप में हुआ हो जिंतूर में, अरे जिस जिंतूर में हम नया जीवन लेकर के आए, उसी जिंतूर में पूज्य गुरुदेव ने इन दोनों बच-, इनके दोनों बच्चों के सर पर हाथ रख करके एक नया भविष्य तैयार कर दिया। ऐसा भविष्य तैयार किया कि अभी पढ़ाई लिखाई कर रहे हैं, लेकिन वो लौकिक शिक्षा जिस भी रूप में इनके माथे पर है, उससे भी ज्यादा jinvani को इन्होंने हृदयंगम कर लिया। व्यस्तता के कारण आज आ नहीं पाए होंगे, अगले बार आएंगे। और फिर उसके बाद जब जुगलबंदी, हाँ, कॉलेज चालू हो गए, बीच में जब छुट्टियां होंगी तब आएंगे। और जब तीनों की जुगलबंदी आप देखोगे, उस दिन कोई ऑर्केस्ट्रा की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, आप उनमें ही शामिल हो जाओगे और ऐसा मानोगे। और ये, ये मात्र फन होना कोई बड़ी बात नहीं, लेकिन इसके बाद सरस्वती और उसके साथ साथ लक्ष्मी भी दूसरों के सिर पर बोलने लग जाए, ये तीनों को एक साथ संभालना आसान नहीं होता। लेकिन जिसके भीतर पात्रता गुरुदेव के आशीर्वाद ने तैयार की हो, उसको इन सबको संभालना कोई बहुत बड़ी बात भी नहीं।
सोचो, जब ये गुरुदेव की पूजन कर रहे थे, हम तो आंखें नीचे करके मात्र गुरुदेव को ही निहार रहे थे कि जो शब्द यहां से बोले जा रहे हैं पूरे गुरुदेव में घटित होते हैं। अद्भुत एक एक शब्द अपने आप में। और ऐसे में फिर संगीत की आवश्यकता होती नहीं। जब शब्दों में संगीत घुल मिल जाता है तो संगीत तो उसका पीछा करने लग जाता है। ऐसे ऐसे भक्तों के भाव जब अतिशय अतिशय क्षेत्र से जुड़ने लग गए हैं, ये सहज रूप से जुड़ रहे हैं। कोई इनके लिए आमंत्रित किया गया हो, पूछो इनसे। 28 तारीख को ये आने वाले थे सहज रूप से, लेकिन इनको पता नहीं लग पाया कि यहाँ पर कलश स्थापना 28 तारीख को होने वाली है। दो दिन बाद पता लगा जब उन्होंने देखा होगा यूट्यूब पर कि कलश, हाँ रात में देखा उन्होंने कि स्थापना तो हो गई। स्थापना भले ही हो गई हो, लेकिन जिसके हृदय में गुरु का आशीर्वाद स्थापित हो वो गुरुदेव के प्रत्येक प्रोजेक्ट करने के लिए हमेशा संकल्पित है।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे श्री राजेंद्र प्रसाद जैन, श्रीमती ममता जैन, श्री प्रशांत जैन, श्रीमती दिव्या जैन, पारस जैन, श्री भरत जैन, श्रीमती सौम्या जैन एवं समस्त परिवार, मुंबई।